नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kriti Vidya tutorials में। मैं हूं मिथिलेश वर्मा और आज हम लोग देखेंगे महत्तम समापवर्तक। महत्तम समापवर्तक को हम लोग HCF भी कहते हैं, इसके पहले हम लोग LCM पढ़े थे। तो महत्तम समापवर्तक कहते किसको हैं ये देखेंगे हम लोग। पहला है कि दो या दो से अधिक संख्याओं का महत्तम समापवर्तक वह बड़ी से बड़ी, लघुत्तम समापवर्तक में हम लोग पढ़े थे छोटी से छोटी संख्या, इसमें है बड़ी से बड़ी संख्या जो प्रत्येक दी गई संख्या को पूर्णतः विभाजित करती है। तो इसमें बड़ी से बड़ी ध्यान रखिएगा, महत्तम मतलब होता ही है बड़ा, तो महत्तम समापवर्तक मतलब बड़ी से बड़ी संख्या हो और सभी संख्याओं को पूर्णतः विभाजित कर देता हो। तो आइए देखते हैं उदाहरण से कि दो, चार, छः आ तथा आठ का म स, इसमें से ऐसा कुछ चुनिए, ऐसा कोई शब्द चुनिए, ऐसा कोई अंक चुनिए जो सबों को पूर्णतः विभाजित कर दे। तो देख लेते हैं बड़ी से बड़ी संख्या, तो बड़ी से बड़ी संख्या मान लीजिए आठ चुनते हैं तो इस किसी को नहीं डिवाइड कर पाता है, किसी कर पाता है नहीं, पूर्णतः विभाजित कोई नहीं होगा। छः से भी कोई पूर्णतः विभाजित नहीं होगा, चार से भी सभी पूर्णतः विभाजित नहीं होंगे, तो दो हुआ हमारा। तो दो ही एक ऐसा संख्या है जो चार को भी पूर्णतः विभाजित कर देता है, छः को भी और आठ को भी, और तो इसीलिए दो जो होगा वही हमारा म स होगा। तो म स क्या हमारा होगा दो। यहाँ पर देखिए दो वह बड़ी से बड़ी संख्या है जो दी गई संख्याओं को पूर्णतः विभाजित करती है, अतः अभिष्ट म स दो होगा। इसमें हम लोग देखें क्या कि दो ही एक ऐसा संख्या जो सबों को पूर्णतः विभाजित कर देता है और बड़ी से बड़ी है, इससे छोटी तो है ही नहीं, तो यही बड़ी से बड़ी यही हो जाएगा। तो आपका चूंकि हम लोग बड़ी से बड़ी आठ लिए थे, लेकिन आठ से पूर्णतः विभाजित नहीं होता है, छह से भी कोई पूर्णतः विभाजित नहीं होता है, सभी सभी नहीं होता है, चार से भी सभी पूर्णतः विभाजित नहीं होगा, तो दो ही ना ऐसा है जो कि पूर्णतः विभाजित करे। इसमें खाली ध्यान रखना है क्या, बड़ी से बड़ी संख्या होनी चाहिए। तो आइए एक इसका भी हम लोग देख लें, एक, दो, तीन तथा चार का म स आप आई टच मेथड से बनाने का कोशिश करिए, देख करके बताने का कोशिश करेंगे कि देख करके ही हम लोग आंसर दे लें, ऐसा कोशिश करते हैं हम लोग। तो कौन ऐसी संख्या है जो कि सबों को पूर्णतः विभाजित कर दे? सबसे पहले देखिए तो आ, चार तो सबों से नहीं पूर्ण, चार सबों को पूर्णतः विभाजित नहीं कर पाएगा, इधर से ही चलते हैं तो एक, एक ऐसी संख्या है जो दो को भी पूर्णतः विभाजित करता है, तीन को भी और चार को भी। तो यहाँ पर जो आपका म स आएगा वह आएगा आपका एक, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूर्णतः विभाजित करती है वही उसका म स होता है।
अब हम लोग देखेंगे कि HCF निकालने की दो विधियां हैं। पहला है भाग विधि द्वारा HCF निकालना, दूसरा है गुणनखंड विधि द्वारा HCF निकालना। तो हम लोग भाग विधि द्वारा HCF पहले देखेंगे, उसके बाद गुणनखंड विधि द्वारा भी HCF निकालने के लिए हम लोग सीखेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे कि भाग विधि से हम लोग कैसे HCF निकालते हैं। हम लोग बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं, फिर भी एक बार हम लोग रिपीट कर लेते हैं। कहता है 20 और 24 का मसा ज्ञात करें। तो भाग विधि से निकालने के लिए आप इसको ऐसे लिख देते हैं, 20 से 24 को भाग करते हैं। तो आप देख रहे हैं कि कितने बार में जाएगा, तो एक बार में जाएगा तो 20 के 20 से आपका यहाँ 4 बच जाएगा घटाने पर। आप उसके बाद ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर ये उतरता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ वाला 20 उतरेगा, तो चार पच्चे बीस। जब यहाँ शून्य आ जाएगा मतलब पूर्णतः विभाजित होगा, पूर्ण कट जाएगा, शेषफल जीरो हो जाएगा, तब इधर वाला यहाँ वाला जो होगा ये मस होता है। तो इसका मस क्या हो गया आपका, चार हो गया। तो बस ये ऐसा नहीं करिएगा कि पाँच को मसा कर दीजिएगा, यदि पाँच को मसा करिएगा तो गलत हो जाएगा, आपको इधर वाला देना है चार आपका मसा हुआ। एक और हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं कि 36 और 40 का मसा ज्ञात करें, 36 और 40 का, वो भी भाग विधि से। हम लोग देख रहे हैं कौन विधि, भाग विधि। तो भाग विधि से चाल 36 और 40 का मसा ज्ञात करना है। तो 36 से हम लोग सबसे पहले 40 को डिवाइड करते हैं, तो 36 से के 36, यहाँ आ गया कितना चार। और उतरेगा क्या बता देंगे आप लोग, उतरेगा ये वाला 36, तो चार नंबर छत्तीस आपका पूरा कट गया, शेषफल जीरो हो गया। तो शेषफल जीरो हो गया तो मसा होता है ये वाला, तो मसा हो गया हमारा, मसा बराबर हो गया चार, यही अपना आंसर हो गया। तो मित्रों यदि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ लाइक तो कर दीजिए, आपके लाइक करने से मेरा मनोबल बढ़ता है, इसलिए लाइक कर दें। और अब तक यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन्स को दबा लें। इससे होगा क्या कि मेरे सभी आने वाले वीडियो आपको तुरंत पता चल जाएगा और आप उसको देख सकेंगे। गुणनखंड विधि द्वारा HCF ज्ञात करेंगे, गुणनखंड विधि द्वारा। तो 32 और 56 का गुणनखंड निकालना है, लेकिन गुणनखंड विधि से मसा निकालना है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि इसको 32 और 56 है ना, लिख लेंगे, और आपको लिखना होगा 32 का अपवर्तक, बत्तीस का अपवर्तक लिख लीजिए, कह लीजिए, या तो आप गुणनखंड कर लीजिए, गुणनखंड कह लीजिए। तो बत्तीस का अपवर्तक कहने का मतलब है कि ये किससे किससे कटता है। एक से बत्तीस एक से कट जाएगा, दो से भी बत्तीस कट जाएगा, तीन से नहीं कटेगा, चार से कट जाएगा, छह से कट जाएगा, आठ से भी कट जाएगा, सोलह से भी कट जाएगा और अंतिम बत्तीस से भी कट जाएगा। जिस जिससे यदि आपका कटेगा बत्तीस, उस सबको हम लोग यहाँ लिख लेते हैं। उसी तरह से हम लोग लिखेंगे छप्पन का अपवर्तक। छप्पन का अपवर्तक या तो कह लीजिए कि छप्पन के गुणनखंड। तो छप्पन किससे किससे कटेगा बोलिए, एक से जरूर कट जाएगा, दो से भी कट जाएगा, तीन से नहीं कटेगा, चार से कट जाएगा, सात से कट जाएगा, आठ से कट जाएगा, फिर आपका चौदह से कट जाएगा, फिर अट्ठाईस से कट जाएगा और फिर किससे कट जाएगा, छप्पन से। अब आप देख लीजिए कि दोनों में मिलने वाला क्या क्या है। दोनों में ऐसा गुणनखंड जो दोनों में उभयनिष्ठ हो। अब लिखेंगे हम लोग बत्तीस तथा छप्पन के उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ मतलब दोनों में मिलना, उभयनिष्ठ गुणनखंड। तो बत्तीस और छप्पन के उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या क्या आएगा जो दोनों में मिले। देखिए एक दोनों में मिला, दो भी दोनों में मिला, चार भी दोनों में मिला, आठ भी दोनों में मिला, उसके बाद और कुछ नहीं मिल रहा है। तो इसमें से क्या क्या मिला, एक मिला, दो मिला, चार मिला और आठ मिला। अब गुणनखंड जो मिला सो देख लिए। अब ये आपको चुनना है सबसे बड़ा, बड़ा से बड़ा। तो सबसे बड़ा कौन है इनमें से? सबसे बड़ा जो है वह है आठ। आठ सबसे बड़ा है तो यही आपका क्या हो जाएगा, म होगा। इन सबों में उभयनिष्ठ में जो सबसे बड़ा होगा, जो सबसे बड़ा होगा, ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा इसमें से कौन हुआ, आठ। तो अतः हम लोग लिखेंगे कि बत्तीस तथा छप्पन का म सा यदि बात करें तो हो जाएगा आठ। आप भाग विधि से भी निकाल के देखना चाहेंगे तो यही आएगा। तो मित्रों आपको हम समझ रहे हैं कि समझ में आ गया होगा। एक और देख लेते हैं हम लोग, चौंसठ और अस्सी का मस। तो आप बता दीजिए सबसे पहले क्या काम करते हैं हम लोग, चौंसठ के गुणनखंड लिखते हैं कि चौंसठ किससे किससे कटता है। तो चौंसठ कटेगा एक से, दो से, तीन से नहीं कटता है, चार से कटेगा, फिर छः से नहीं कटेगा, सात से नहीं, फिर आठ से कटेगा, फिर नौ से नहीं, दस से नहीं, ग्यारह से नहीं, बारह से भी नहीं, तेरह से भी नहीं, चौदह से भी नहीं, पंद्रह से नहीं, सोलह से कटेगा, फिर बत्तीस से कटेगा और फिर अपने आप चौंसठ से कटेगा। तो हम लोग चौंसठ के गुणनखंड निकाल लिए। अब चौंसठ के गुणनखंड निकालने के बाद हम लोग, अब हम लोग अस्सी का भी गुणनखंड निकाल लेते हैं। आइए अस्सी के गुणनखंड को देखें, अस्सी के गुणनखंड क्या हो सकते हैं। अस्सी के गुणनखंड की मैं बात करूं तो एक से, दो से, फिर तीन से नहीं, चार से, छः से नहीं, आठ से नहीं, हाँ आठ से कट जाएगा, नौ, दस, ग्यारह, बारह से नहीं, तेरह से नहीं, चौदह से नहीं, पंद्रह से नहीं, सोलह से, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस से, बीस के बाद आपका जो आएगा वो चालीस आएगा और चालीस के बाद अस्सी आएगा। तो चौंसठ और अस्सी के उभयनिष्ठ गुणनखंड, उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या क्या होगा? तो देखिए, तो एक मिल गया, दो मिल गया, चार मिल गया, आठ मिल गया और क्या सोलह मिल गया। तो क्या क्या हो गया, एक, दो, चार, आठ और सोलह। इसमें से हम लोग चुनते किसको है, सबसे बड़ा को। तो सबसे बड़ा कौन हो गया, सोलह। तो हम लोग कहेंगे ना कि अतः चौंसठ और अस्सी का मस बराबर सोलह। मित्रों इसको आप समझे होंगे, यदि आप समझ गए होंगे तो आप कमेंट्स करेंगे। नेक्स्ट है भिन्नों का LCM. अब हम लोग LCM निकालेंगे, लेकिन भिन्नों का, भिन्न में रहेगा दिया हुआ। जैसे ये देखिए, दो बटे तीन का, तीन बटे चार का और चार बटे पाँच का लसा निकालने हम लोग सीखेंगे। तो भिन्नों का LCM निकालने का फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना होगा कि भिन्नों का LCM निकालने के लिए आपको अंशों का LCM निकालना होगा और हरों का HCF। जैसे आप LCM निकाल रहे हैं, ध्यान रखिएगा ऊपर भी LCM होगा, इतना पता चल गया। LCM निकालना है तो ऊपर भी LCM होगा और यदि ऊपर LCM होगा तो नीचे HCF होगा।
तो आप ध्यान रखेंगे कैसे वो देखना पड़ेगा कि LCM निकाल रहे हैं तो अंशों का LCM, ऊपर LCM यहाँ है तो ऊपर में कम से कम याद रखना है कि LCM होगा और नीचे HCF होगा, दोनों सेम नहीं होता है, ऊपर LCM तो नीचे HCF, तो ये सेम नहीं होता है, ये ध्यान रखेंगे। तो एक प्रश्न हम लोग बनाते हैं कि दो बटे तीन, तीन बटे चार और चार बटे पाँच का लस क्या होगा। तो हम लोग जानते हैं कि लस, भिन्नों का लस हम लोग हल कर रहे हैं कि भिन्नों का लस बराबर क्या होता है, अंशों का लस, अंशों का लस अपॉन हरों का मस, हरों का मस। तो आप अंशों का लस, तो लस किसका किसका निकलेगा, लस निकालेंगे हम लोग किसका किसका, दो तीन और चार का, दो तीन और चार का लस निकालना है। और म स किसका निकलेगा बता दीजिए, म स निकालना है हम लोगों को तीन चार और पाँच का। बस जो आंसर आएगा वही हमारा सही आंसर होगा। तो LCM हम लोग निकालने तो जानते हैं कि ऐसा कोई संख्या ले लीजिए जो दो सबों से कट जाए, छोटी से छोटी संख्या तो आप देखिए बारह ले लीजिएगा सबों से कट जाएगा कि नहीं, तो बारह ऊपर LCM हो गया। आप चाहें तो निकाल लीजिए, ऐसे निकाल लीजिए। दो से डिवाइड करेंगे तो दो एक एक, तीन, दो दूनी चार, तो दो दूनी चार तो ये बारह हो गया। तो आप ऐसे भाग विधि से निकाल सकते हैं, या तो आप आई टच मेथड जानते ही हैं। म स इन तीनों में ऐसा कोई संख्या लीजिए जो तीनों को डिवाइड कर दे तो वो एक ही है, एक ऐसा संख्या है जो सबों को डिवाइड कर लेगा। तो ल स का वो अंश का ल स हो गया बारह और हर का म स हो गया एक, तो बारह बटे एक बराबर बारह हो गया और आपका यह दो नंबर ऑप्शन में है दिया हुआ। तो मित्रों ये समझ गए होंगे। बस आप ध्यान रखिएगा फॉर्मूला को, यदि भिन्नों का LCM निकालना है तो ऊपर में LCM रहेगा, अंशों का LCM अंश और हर रहेगा, ऊपर अंश नीचे हर, यहाँ LCM है तो ऊपर LCM तो नीचे HCF होगा, सेम नहीं होता है। तो ये आप जरूर समझ गए होंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई कठिन काम नहीं है, आप जरूर समझे होंगे, उम्मीद करता हूँ। नेक्स्ट है कि भिन्नों का HCF, भिन्नों का HCF, तो भिन्नों का HCF का बस आप फॉर्मूला जानिए, अभी हम लोग जो पढ़े थे बस वही कि भिन्नों का HCF का जो फॉर्मूला होता है ये होता है। आप यहाँ HCF है तो ऊपर में HCF आ जाएगा, अंशों का HCF और ऊपर HCF है तो नीचे LCM, मतलब हरों का LCM। तो ऊपर HCF तो ऊपर भी HCF और नीचे क्या हो गया LCM।
तो आइए प्रश्न को देखते हैं कि दो बटे तीन, तीन बटे चार और चार बटे पाँच का म स क्या होगा। दो बटे तीन, तीन बटे चार और चार बटे पाँच का म स क्या होगा। ऑप्शन है एक बटे साठ, नब्बे, एक बटे बारह और छह। तो हम लोग बिना सॉल्व किए इसको नहीं जान सकते, सॉल्व कर लेंगे। और सॉल्व करने में फॉर्मूला क्या होगा, तो हम लोग जान रहे हैं कि भिन्नों का, भिन्नों का HCF, भिन्नों का HCF बराबर होता है अंशों का HCF। पहले ऊपर में जो है ना, अंशों का HCF, अंशों का HCF बटे हरों का LCM। ध्यान रखिएगा, ऊपर HCF तो नीचे LCM। तो हम लोग HCF निकाल लेंगे किसका, HCF किसका निकलेगा, हम लोग HCF निकाल लेंगे तो अंश का। तो अंश में क्या क्या है, दो, तीन और चार। दो, तीन और चार का HCF और LCM निकाल लेंगे किसका किसका, नीचे वाले का तीन, चार और पाँच, तीन, चार और पाँच का LCM। तो HCF जो निकलेगा वो ऊपर में होगा एक, आप निकाल के देख सकते हैं। दो, तीन, चार का HCF एक होता है और इसका LCM हो जाएगा, नहीं कटेगा। आप इसको निकालना चाहेंगे तो किसी से डिवाइडेड, डिवाइड नहीं होगा, तो उस केस में हम लोग क्या कर देते हैं, सबों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हो गया साठ। तो इसका जो सही आंसर होगा वह एक होगा, एक नंबर ऑप्शन सही होगा, एक बटे साठ इसका सही उत्तर होगा। तो इसको आप समझ गए मित्रों। इसमें क्या करना है कि HCF निकाल लीजिए दो, तीन, चार का। लगातार संख्या आ जाए ना कभी तो हमको लगता है ओ, क्या इसका रूल हमेशा है कि एक ही HCF होगा, यदि लगातार संख्या आ जाए तो। और ये LCM में देखे कि तो ये किसी से कटता नहीं है, डिफरेंट वर्ड है, डिफरेंट लेटर है, तो सीधा उस समय हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो हम लोग भिन्नों का LCM और भिन्नों का HCF दोनों निकालने के लिए सीखे। इसमें कोई मंत्र नहीं है, सीधा फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन अपने आप बनता जाएगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला पढ़ने जा रहे हैं, इससे ही प्रश्न आएगा आपका कि LCM गुने HCF बराबर पहली संख्या गुने दूसरी संख्या। ये फार्मूला यदि ध्यान में रखते हैं तो तीन फार्मूला आपको एक के साथ तीन फ्री मिल जाएगा। और इस प्रश्न हमको लग रहा है कि HCF और LCM से इसी फार्मूला पे बेस्ड आपका प्रश्न आएगा। तो ओनली आपका बोल दिया जाए, पहली संख्या दिया हो, दूसरी संख्या दिया हो और HCF दिया हो, तो LCM कैसे निकलेगा? तो LCM ओनली LCM निकालना हो तो का क्या हो जाएगा, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या अपॉन HCF। बस यदि HCF की बात करें, आपका HCF की बात करें तो LCM divide में आ जाएगा। तो HCF यदि निकालना हो तो हम लोग निकालेंगे पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या अपॉन LCM। तो ये हो गया। कभी पूछ दे कि पहली संख्या, पहली संख्या इस तरह का दे दे, तीन चीज, LCM दे दे, HCF दे दे और दूसरी संख्या दे दे, तो आपको पहली संख्या निकालना हो तो पहली संख्या का जो फॉर्मूला हो जाएगा वह होगा LCM गुने HCF upon दूसरी संख्या, दूसरी संख्या। और यदि दूसरी संख्या पूछ ले आपसे तो दूसरी संख्या बराबर आप फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा कि दूसरी संख्या बराबर LCM गुने HCF upon पहली संख्या। तो मित्रों आप इसको चार फॉर्मूला देख लिए, एक फॉर्मूला ध्यान में रखने से चार आपको फ्री में मिल गया, एक के साथ चार फ्री है। चलिए कोई बात नहीं, यदि आप ऊपर वाला लाइन आप ध्यान में रखते हैं तो चार फॉर्मूला एक के साथ चार फ्री। आइए देखते हैं कि इस पर बेस्ट क्वेश्चन कैसा आ सकता है, कैसा हो सकता है इस पर प्रश्न। नेक्स्ट है प्रश्न, देखिए कि दो संख्याओं का म स, देखिए म स दिया हुआ है, दिया है ये सब दिया है, म स दे दिया है कितना, म स और लग लघुत्तम समापवर्त्य जी क्रमशः चार और आठ है, मतलब म स आपका चार है और ल स जो है, ल स आपका अड़तालीस है, म स चार और ल स अड़तालीस है। इनमें से एक संख्या, मतलब कहिए कि पहली संख्या दिया हुआ है, पहली संख्या भी आपका दिया हुआ है, आपका इसमें पहली संख्या कितना दिया हुआ है, बारह। तो दूसरी संख्या आपको निकालना है, दूसरी संख्या is equal to what. तो हम लोग अभी पढ़े थे फॉर्मूला, हम जानते हैं कि इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम लोग यदि आप बच्चे को पढ़ाएं तो ऐसे लिखना पड़ेगा कि हम जानते हैं कि LCM गुने HCF बराबर पहली संख्या गुने दूसरी संख्या। या तो आप वो दूसरी संख्या का डायरेक्ट फार्मूला भी आप पढ़ें या उसको भी लगा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, उससे भी बनेगा। LCM आपका हो गया, LCM आपका हो गया अड़तालीस, सॉरी अड़तालीस, और HCF हो गया चार। पहली संख्या हो गया आपका बारह, तो दूसरी संख्या आपको निकालना है। दूसरी संख्या को आप दूसरी संख्या ही छोड़ दीजिए। आप देखिए बारह चौक अड़तालीस बराबर बराबर में कटता है, हम लोग पढ़े थे। तो आप देखिए दूसरी संख्या कितना हो गया आपका, दूसरी संख्या जो है वो आपका हो गया कितना, सोलह। तो दूसरी संख्या आपका सोलह हो गया और यही आपका करेक्ट आंसर है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर एक में ही मिल रहा है। तो इसका जो सही आंसर होगा वह एक होगा। तो मित्रों आप ध्यान दीजिएगा कि इसी पर बेस्ड क्वेश्चन आपका आएगा, इसीलिए इसको आप एक दो बार प्रैक्टिस करिएगा और यदि नहीं समझ में आया होगा तो कमेंट्स करिएगा कि तो फिर समझा देंगे। और एक बार पुनः रिक्वेस्ट है कि यदि अब तक मेरा चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ कर लें, और इससे होगा क्या कि हम जब भी वीडियो डालेंगे तो उसकी सूचना आपको तुरंत मिलेगी। धन्यवाद।